om shanti. आज 6 दिसंबर 2021 हम सुनेंगे प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, दान में दी हुई चीज कभी भी वापिस नहीं लेना। वापिस लेंगे तो आशीर्वाद के बदले श्राप मिल जाएगा। भक्ति मार्ग में भी हम देखते आए हैं तो ये दान का महत्व, अभी ये ज्ञान मार्ग है, डायरेक्ट भगवान आ चुके हैं, यहाँ भी और ही हमें सावधानी से चलना चाहिए। बाबा हमें बहुत सुंदर आज शिक्षा देने आए हैं। प्रश्न है, कौन सा निश्चय पक्का हो जाए तो किसी भी विरोध का सामना कर सकते हैं? उत्तर, अगर निश्चय हो जाए कि हमको भगवान मिला है, उसे याद कर हमें विकर्म विनाश करने हैं, विश्व की बादशाही लेनी है, तो सब opposition खत्म हो जाएंगे, सामना करने की शक्ति आ जाएगी। निश्चय की कमी है तो मुझ जाते हैं, फिर ज्ञान को छोड़ भक्ति में लग जाते हैं, ये हमारा डिटोरेशन हो जाता है। इसलिए बाबा कहे ये निश्चय बुद्धि पक्का करो। गीत है आज का, तुम्हें पाके हमने जहान पा लिया है, जमी तो जमी क्या आसमां पा लिया है। omshanti. ये गीत कौन सुनते हैं? बच्चे सुनते हैं, वही अर्थों को भी समझते हैं। भक्ति वालों ने बनाया, अभी ज्ञान मार्ग वाले ये समझते हैं। प्रजा भी जो सुनते हैं वो भी विश्व का मालिक बनते हैं। ये आध्यात्मिक ज्ञान का इतना ही महत्व है। जैसे भारतवासी सब कहते हैं हमारा भारत, वैसे वह भी जथा राजा रानी तथा प्रजा। सतयुग में सब समझते हैं विश्व के मालिक है हम सब। जैसे यूरोपवासी आए, अंग्रेज आए, वो भी कहते थे हम हिंदुस्तान के मालिक हैं। 200 साल वो राजत्व किया भारत को। उस समय फिर हिंदुस्तानी नहीं कहेंगे कि हम हिंदुस्तान के मालिक हैं, क्योंकि उस समय अंग्रेजों ने भारतवासियों को गुलाम बनाए थे। राजाई सारी उन्हों को हाथ में थी। फिर हमारा राज्य भाग्य रावण ने छीना। बाबा कहते इसका साथ हम अगर तुलना करें, द्वापर युग से हम सब रावण का जेल में फंसे हुए थे, अभी हमको अपना राज्य चाहिए। बाबा आया है राम हमें रावण का जेल से छुड़ाने के लिए। यह पराया राज्य है ना, गया भी जाता है, दूर देश के रहने वाले आया पराई देश, स्वयं भगवान आ चुके हैं इस धरती पर हम सबको मुक्ति जीवन मुक्ति देने के लिए।
अब तुम अपना राज्य ले रहे हो, इतना खुशी में हमें रहना चाहिए। तुम कोई के लिए लड़ते नहीं हो, अपने के लिए तुम सब कुछ करते हो। हमारा राज्य भाग्य होगा, हम राजा बनेंगे, हम साहूकार प्रजा बनेंगे। वो सेना लड़ती है देश को रक्षा करने के लिए, अपने प्रेसिडेंट व प्राइम मिनिस्टर के लिए, देश को रक्षा करने के लिए, प्रेसिडेंट को बचाने के लिए, मिनिस्टर को बचाने के लिए। बड़े आदमी तो वो बनते हैं ना, उनको नशा अच्छा रहता है। फिर भी अभी कहते हैं ना भारत हमारा है, परंतु भारतवासियों को यह पता नहीं है कि यह कोई हमारा राज्य नहीं है। अभी तो ये रावण राज्य है, ये रावण का राज्य हो गया, विकार पैदा हो गए, मनुष्य मनुष्य में लड़ाई झगड़ा तो चलते रहते हैं, जिसमें हम तो रह रहे हैं, हम तो अभी वास कर रहे हैं, हम जीवन व्यतीत कर रहे हैं। राम राज्य में ऐसे नहीं कहेंगे कि यह हमारा पराई देश है। उस समय हम तो स्वाधीन देश में रहेंगे, देवी देवताओं का राज्य होगा। अभी भारत पर रावण का पूरा राज्य है, रावण ने पूरा कब्जा कर लिया। राम का राज्य था, देवताओं का राज्य था, अभी नहीं है, तो क्या करें? तो बाबा उसका उपाय बताते हैं। तुम जानते हो पांच हजार वर्षों के बाद हम तो राज्य ले रहे हैं, किससे? परमात्मा बाप से। परमात्मा बाप हमें ऐसा विधि बताते हैं। राम अक्षर कहने से लोग मोचते हैं, इसलिए बेहद का बाप कहना ठीक है। राम तो त्रेतायुगी राम भी था, अभी ये राम मना बेहद का बाप है, हमारी शिक्षक और सदगुरु है। इसका प्रति हमारा बहुत प्रेम रहना चाहिए। बाप अक्षर बहुत मीठा है ना, तो बाप ही वर्षा याद दिलाते हैं, एक बाप के सिवाय और सब कुछ भूल जाना है। ये देह, देह की दुनिया, ये संपर्क, मामा काका चाचा, हम आत्माएं बाप से वर्षा ले रही हैं। बाप आकर तुमको आत्मा अभिमानी बनाते हैं। हम आत्मा है, ये हमारा शरीर है। आत्मा कितनी छोटी महीन है, उसमें चौरासी जन्मों का पार्ट भरा हुआ है ना। ये मोटी बुद्धि वाले समझ नहीं, समझ नहीं पाते हैं और देह समझ करके जिंदगी को चलाते रहते हैं। और ही, और ही तो पेचीला में आ जाता है। तो बाबा हमें ये जेल से छुड़ाने के लिए, ये तो ऊपर उठाने के लिए हमें ये महीन शिक्षा देते हैं। तो इसीलिए बाबा कहते हैं, तो दुनिया वाले तो तो ये गड्ढा में पड़ जाता है, ना किसी को समझा सकता है। बाबा से वर्षा ले रहे हैं, कितना सहज बात है ना। घर घर में जाकर के ये संदेश हमें देना है, परंतु माया भुला देती है, इसीलिए बच्चों को मेहनत करनी पड़ती है। इसमें कोई हथियार बारूद की कोई बात नहीं। माया से हमारा युद्ध, लेकिन मन ही मन, ये मन को पावरफुल बनाना, माया को हमें हराना, इसमें कोई हथियार कोई हथियार का कोई काम नहीं, ना कोई ड्रिल आदि सीखनी है, ना कोई शस्त्र आदि उठाना है, सिर्फ बाप को याद करना है। तो हमारा ये कठिन जीवन को कितना सरल सहज बना दिया। बाप जो सुनाते हैं वो धारण करना है प्रेम से, और जीवन में काम में लगाना और जिंदगी को बढ़ाते रहना। हम अपना राज्य भाग्य ले रहे हैं, जैसे नाटक में एक्टर पार्ट बजाकर फिर कपड़े बदलकर अपने घर चले जाती है, वैसे तुम्हारी बुद्धि में भी है ना कि हम अब नाटक पूरा, हमारा नाटक पूरा होने वाला है, अब अशरीरी बन हम घर जाएंगे बाप का साथ, बाप तो हमको सब आत्मा को ले जाएंगे। हम हर पाँच हजार वर्षों के बाद पाठ बजाते हैं, आधा कल्प राज्य करते हैं, आधा कल्प गुलाम बन जाता है। किसका? रावण का। ये रावण का तो राज्य से हमें छुड़ाने के लिए बाप आया है। तो बच्चों को कोई जास्ती तकलीफ बाबा नहीं देते। बुद्धि में सिर्फ याद रहनी चाहिए, पुरुषार्थ कर जितना हो सके यो भूलना नहीं चाहिए। तो ये पुरुषार्थ ऐसा करना चाहिए, हमें भूलना नहीं चाहिए, हमें पुरुषार्थ करना चाहिए, याद रहने का हमें पुरुषार्थ करना चाहिए। अब नाटक पूरा होता है, हमें घर जाना है, नंगा आए थे, नंगा हमें जाना है, बाकी थोड़ा समय है, हमको जाना है। ऐसे ऐसे अपने अपने साथ बात करते करते तुम पावन बन वापस चले जाएंगे। हर एक बच्चा जान सकता है कि मैं बाप को कितना याद करता हूँ। तो अपना पुरुषार्थ से पता लग जाता है, अपना मन ही गवा देता है, तो राय देता है, चाहे कोई चार्ट लिखे या ना लिखे, खुद का तो खुद का जो चार्ट है खुद ही तो जाने मैं क्या करता हूँ क्या ना करता हूँ, परंतु बुद्धि में तो रहता है ना। तो सारा दिन में तो हमने क्या क्या किया। जैसे व्यापारी लोग अपने मुरादी संभालते हैं रात्रि को, सारा दिन व्यापार किया तो रात्रि समय तो ये हिसाब मिलाते हैं, तो ये भी तुम्हारा व्यापार है। रात्रि को सोने से समय जांच करना चाहिए, सारा दिन में बाप को कितना याद किया, कितना याद किया, तो सारा दिन तो कैसे कैसे हमने दिन बिताया।
तो कितने बाप को, कितने को बाप का परिचय दिया। जो होशियार होते हैं तो उनका धंधा अच्छा चलता है, बाप को अच्छा रिपोर्ट देता है। बुद्ध होगा तो धंधा भी ऐसे ही चलेगा। तो दुनिया में भी हम देखते हैं, तो अच्छे व्यापारी का बिजनेस अच्छा चलता है तो बुद्धों का तो दिन ही दिन डाल होता जाता है। तो ये तो अपनी कमाई करनी है। बाबा कहते ये लौकिक दुनिया का कमाई करते हैं, ये आध्यात्मिक दुनिया के लिए हमें कमाई करना है। बाप सिर्फ कहते हैं बच्चे मुझे याद करो, चक्र को याद करो, तो चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे। सिंपल बात, कोई हमें, कोई किसी से हमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना, इसमें टू मच आशाएं नहीं होनी चाहिए। गांव में रहने वालों को आशाएं कम रहती हैं, साहूकार को बहुत होती हैं। वो अपनी गरीबी में ही खुश रहते हैं, रोटला खाने पर हिर जाते हैं। सूखी रोटी खाने की आदत पड़ जाती है ना, यह रोटला माना सूखी रोटी। तो बाबा समझाते हैं गांव वालों को, तो ये थोड़ा से ही संतुष्टि मिलता है। साहूकार को इच्छाएं बहुत होती है, ये खाओ, ये बनाओ, ये परो। तो माँ बाप को भी, माँ बाप को ही तंग कर देते हैं। बाबा अनुभवी है ना, तो गरीबों पर रहम भी आता है। गरीब देखेंगे इतना बड़ा आदमी ज्ञान सुनता है तो हम भी सुने। तो बाबा अनुभवी हैं, बाबा अपना अनुभव बताते हैं। चित्र तो बाबा ने बहुत बनवाई है। कोई कहते हैं हमको सर्विस चाहिए, बाबा कहते हैं पहले तुम होशियार बनो फिर सर्विस पर जाओ, क्योंकि आजकल भक्ति का भी जोर बहुत है। एक तरफ समझाओ, दूसरी तरफ गुरु की चक्री लगती है, चक्री चलती है। इसीलिए होशियार बच्चा होना चाहिए। जो भक्तों वालों ने दो चार क्वेश्चन करते हैं उसका जवाब भी देना चाहिए होशियारी से। तो उल्टा सुल्टा बोलेंगे तो वो नाराज हो जाएंगे। तो वो डरा देते हैं, जो भक्ति का जो गुरु है वो डरा देते हैं, अगर तुम भक्ति नहीं करेंगे तो तुमको फल कैसे मिलेगा तुम्हें, है, वो बहुत डरा देते हैं। भक्ति से तो भगवान मिलता है ना। जब तक इस ज्ञान में पक्का हो जाए तो पूरा निश्चय हो जाए कि हमको भगवान मिला है। वो हमको कहते हैं मुझे याद करो तो विकर्म विनाश हो जाए। तो जब यह पक्का निश्चय जम जाए तब ही किससे सामना कर सके। बाबा कहे कोई बार परिस्थिति आएगा, कोई बार तो माया आएंगे, कोई बार अपना मन ही आपको रोक देंगे। तो पक्का निश्चय होंगे तो ये सभी परिस्थितियों से सभी तो जब सामना आता है वो आप सामना कर सकते हो। तो इसके लिए निश्चय बुद्धि विजयंती कहा जाता। तुम्हारी से ही तो तुम्हारी से ही opposition है। तुम एक बात कहते वो दूसरी बात कहते। दुनिया में बहुत मठ पद है ना, जहां मनुष्य जाकर कुछ ना कुछ सुनकर आते हैं। तो गीता का भी भिन्न भिन्न अर्थ सुनाते हैं तो मनुष्य फंस पड़ते हैं।
सन्यासी कभी गृहस्थियों को नहीं कहेंगे कि विकार में नहीं जाओ, उनका कोई राइट नहीं, बोलने का कोई हक नहीं। अगर वो कहे कि निर्विकारी बनो तो फिर क्या होगा, क्या होगा? तो आप कहाँ से आए हो? तो एम ऑब्जेक्ट तो कुछ है नहीं। तो मार्ग बता दिया, मार्ग में चलते रहते हैं, तो एम ऑब्जेक्ट कुछ नहीं। उल्टा रास्ता बताने वाले दुनिया में बहुत है, कम नहीं है, जितना मोख है इतना बात है। तो सच्चा रास्ता बताने वाले थोड़े हैं, उन पर भी माया का बहुत वार होता है। जैसे तुम हो, सच्चा रास्ता तुम बोलने जाते हो तो माया तुम्हें रोक देता है। दिल कहेगी कि पवित्र बने, परंतु माया बुद्धि को फिराती रहेगी, बहुत खराब ख्यालत रहती रहेगी। माया की लड़ाई है बहुत, चलते चलते तूफान बहुत आते हैं। बाबा डराते नहीं, बाबा सावधानी देते हैं, वैसे माया का तूफान आएंगे, इसमें तुम्हें निश्चय बुद्धि विजयी होकर के रहना चाहिए। अगर कोई भी विकार का भूत अंदर होगा तो दिल को खाता रहेगा। कोई को कहेगा क्रोध का दान दो तो खुद क्रोध करते रहेंगे, तो लोग कहेंगे तुम खुद क्रोध करते रहते हो, फिर हमको क्रोध ना करने के लिए कहते हो। तो क्रोध को भी छोड़ना ही पड़े, किसको समझाने के लिए, किसको सुधारने के लिए। क्रोध को ही छिपकर तो नहीं किया जाता, काम अक्सर करके छिप कर किया जाता, लेकिन क्रोध तो ये सभी का सामने आ जाता। क्रोध में तो आवाज बहुत होता है, चेहरा लाल लाल हो जाता है, तो ये आग भी बड़ा बड़ा हो जाता है, आपस में लड़ते रहते हैं, तो एक दो को गाली भी देते रहते हैं। बाबा देखते हैं क्रोध का भूत निकालता ही नहीं है, तो छोटा मोटा बात किसी को सहन नहीं होता। कोई कोई यहाँ सम्मुख बाप के होते भी क्रोध कर लेते हैं, बाबा का ज्ञान में चलते, बाबा का इतना सावधानी सुनते, फिर भी क्रोध में आ जाता। बहुत में क्रोध का भूत आ जाता है, ये बहुत खराब है, तंग करते हैं। बाबा तो फिर प्यार से समझाते हैं, अगर नाम बदनाम करेंगे तो फिर भी पद भ्रष्ट हो जाएंगे, कम पद मिलेगा, तो ये ना बराबर है। ये तो समझाना चाहिए ना, तुमको पांच विकार बाप को दान दिए, फिर तो वापस क्यों लेते हो? तो ये है सबसे बात है। तो क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार बाबा को दे दिया ना, तो ये हम क्यों वापस लेते हैं? अगर हमें प्रतिज्ञा किया तो परिस्थिति को संभालने के लिए तो हमें तो पक्का ब्राह्मण होना चाहिए, पक्का पुरुषार्थी हमें होना चाहिए। तो ये हम नज़ारा दिखाते हैं तो बाबा हमें बार बार याद दिलाते हैं। अगर फिर क्रोध कर लिया तो ग्रहण छूटेगा नहीं, तो वो फिर वृद्धि को पता रहता है। बाप की आशीर्वाद के बदले श्राप मिल जाता, क्योंकि बाप के साथ धर्मराज भी हैं, बाबा ने स्पष्ट बता दिया। तो आगे चल करके हमें क्या क्या परिस्थिति का सामना करना पड़ेगा। ये भी ड्रामा में नोद है। बाबा द, है? बाबा का साथ धर्मराज भी होगा तो बाबा कुछ नहीं कर पाएंगे। क्रोध करना यह भी पाप है। जिसमें पांच विकार है उनको पाप आत्मा कहा जाता। सतयुग में है सब पुण्य आत्मा, वह कोई पाप नहीं करते। अभी जन्म जन्मांतर के पापों का बोझा सिर पर बहुत है। तो बाबा एक एक बात हमें बहुत शक्तिशाली बताते हैं, हमें बहुत सावधानी देता है और हमें अंदाज़ा लगा देता है, बच्चे ये काम तुम्हें करो, अगर नहीं करो अभी तो पछताना पड़ेगा। पहले योग बल से तो काट करना है, योग बल से ये पाप को हमें खत्म करना है। माया बड़ी खराब है, लोभ बहुतों में है, कपड़े का, जूते का, तो पाई पैसा की बातों का लोभ है। बाबा आश्चर्यित होते हैं तो झूठ बोलते रहते हैं। ये सब झूठ की निशानी है। छोटी छोटी बातों के लिए तो कितना बड़ा बड़ा झूठ बोलता है। यह तो सब कुछ मिलता है, बाहर में तो घर घर में खिटखिट लगी रहती है। बाबा का बच्चा होकर के मधुबन में रहते हैं। बाबा कहते हैं किसी में बहुतों का खाने का लोभ हो जाता है, चोरी करने का लोभ हो जाता है, लेकिन तो बाबा का घर में तो कोई तो कोई कमी तो कुछ नहीं। और बाहर में देखो बाबा कहते हैं कितना खिटखिट चलता रहता है। संग भी बहुत खराब है। पति ब्राह्मण तो स्त्री शूद्र बन जाती, स्त्री ब्राह्मणी तो पति शूद्र बन जाता है। घर में ही हंस और बगुले बहुत खिटपिट रहती है। अपने को शांत रखने की युक्ति रखनी चाहिए, रखनी होती है। घर बार छोड़ना भी बाबा अलाउ नहीं करते, तुम सन्यासी नहीं हो। ऐसे बहुत आश्रम है जहाँ बाल बच्चे सहित जाकर रहते हैं, फिर खिटपिट तो सब जगह होती है। तो बाबा के पहले अपना अंतरात्मा को, अंतरात्मा को आगे संभालो, तो फिर तो जहां भी तुम जाओगे तो तुम्हारा भाग्य तो तुम्हारा चरित्र तो साथ साथ जाएगा ना। शांति कहाँ भी नहीं है। सच्ची सच्ची शांति, सुख, पवित्रता एक जन्म के लिए तुम बच्चों को अब मिल रही है बाबा का पास। तो ऐसी तो ऐसी मत ऐसी मत और कोई दे ना सके। बाबा हमें अभ्रांत मत देते हैं। बाबा कहते हैं मैं कितना दूर देश से आता हूँ, परम धाम से, तुम्हें सर्विस करने के लिए, तुम्हें शिक्षा देने के लिए। एक दिन में एक दिन भी मेरा मिस नहीं होता। तुमको भी सर्विस करनी है, प्रदर्शनी में जाना है, मेले में, तो बहुत अच्छी रीति तुम्हें समझाना है लोगों को। भल गवर्नर ओपनिंग करते, परंतु यह थोड़ी ही बुद्धि में आता कि इन्हों को परमात्मा पराते हैं ब्रह्मा द्वारा, जिससे विश्व का वर्षा मिलता है। बहुत बहुत वीआईपी आते हैं, लेकिन वो निमंत्रण पर आते हैं, लेकिन ये ज्ञान के बारे में उनको कोई पता नहीं। सिर्फ कहते हैं अच्छा है, अच्छा है, माताएं अच्छा कर्तव्य कर रही हैं, ये वर्तमान समय में बहुत जरूरी है, श्रेष्ठाचारी बना रही हैं। भल ये भी लिखते हैं कि मैं मानता हूँ कि गीता गीता के भगवान, गीता भगवान ने गाई है, लिख दिया, परंतु बुद्धि में थोड़ी ही बैठता भगवान कौन है, ना पुरुषार्थ चलता है समझने का, समझने का कोई पुरुषार्थ नहीं, कोई इंटरेस्ट नहीं, अपना जैसा जीवन ऐसा ही चलाते रहते हैं। तुम्हारी बुद्धि में है कि शिव बाबा द्वारा, ब्रह्मा द्वारा कहते हैं मुझे याद करो। शिव बाबा का रूप भी जानते हैं हम, कर्तव्य भी जानते हैं, धाम भी जानते हैं, तो तुम यह लक्ष्मी नारायण बनेंगे। बाबा कहते हैं ये ज्ञान को जो पूरा बिलीव किया, ये पैगाम सबको सुनाना है। तुम पैगंबर के बच्चे हो ना, और जो भी आते हैं वो धर्मस्थापक है, वो पैगंबर नहीं। अपने को पैगंबर कहते हैं, भले वो धर्म स्थापन करने के लिए आते हैं। तो ये राज्य स्थापन नहीं कर, करता है, ये योग परिवर्तन नहीं करता है। तुम सबको ये मैसेज सुनाओ कि बाबा स्वर्ग नई दुनिया की स्थापना कर रही है, बहुत आसानी से कर रहे हैं। बाबा कहते हैं अगर तुम मुझे याद करेंगे और पवित्र रहेंगे तो तुम भी स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। तो आज लोगों को तो क्या क्या बात सुनाते हैं, तो लोगों को दुष्संवाद ही देते रहते हैं, या एक्सीडेंट हुआ, ये घटना हुई, ये दुर्घटना हुई। तो बाबा कहते हैं सबको ये खुशहाल खबर सुनाओ, भगवान आया है। भगवान ये कहते हैं अगर पवित्र बनो, योगी बनो, ज्ञान सुनो तो तुम स्वर्ग में चले जाएंगे। तुम्हारी बुद्धि में है ना कि शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा कहते हैं मुझे याद करो तो तुम यह लक्ष्मी नारायण बनेंगे। ये पैगाम सबको सुनाना, तुम पैगंबर के बच्चे हो तो, और जो आते हैं वो धर्मस्थापक है। तो बाबा कहते हैं तुम भी स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे अगर तुम बाबा का बात सुनो और सुनाओ तो। घड़ी घड़ी यह ख्यालात चलनी चाहिए। कच्ची अवस्था होने के कारण तो धंधे धरी में जाते हैं, सब कुछ भूल जाता है, अवस्था कच्चा है। नहीं तो, तो यह क्लास में हमारा जो स्थिति है तो अपने धंधाधरी में ऑफिस में जाने से भी वही स्थिति बन के रहना चाहिए, क्योंकि यह आंतरिक अवस्था है, मौन अवस्था है, शांत अवस्था है। फिर जो कुछ महावाक्य सुनते हैं वो भी व्यर्थ नहीं जाते। एक एक रत्न कम नहीं है, लाखों लाखों रुपया है। एक रत्न भी स्वर्ग के मालिक बना सकते हैं, बना सकते हैं। अगर बाबा कहते ये लॉटरी तो सभी समझ नहीं पाते हैं। ये महावाक्य सुनने से हमें कितना परिज्यादा बन जाता है। गाते भी हैं, भारत हमारा बहुत ऊंच देश है, तुम जानते हो हमारा भारत जो स्वर्ग था वो अब नरक बन गया है। अब फिर बाबा कहते हैं मामे को याद करो तो विकर्म विनाश होंगे। प्रजा तो ढेर बनती जाती है, वृद्धि भी होती रहती है, सेंटर खुलते ही रहता है। बाप भी कहते हैं गांव में जाकर के सर्विस करो। ऐसे बहुत गांव है जहां मिलकर के क्लास करते हैं। फिर बाबा को पत्र लिखते हैं, बाबा को बहुत प्यार से पत्र लिखते हैं, तुम बच्चों का काम है ब्राह्मण धर्म को बढ़ाना, ताकि सब मनुष्य देवता बन जाए। हमारा इतना शुभ भावना अंदर में रहना चाहिए। यह ब्राह्मण धर्म जो भगवान आकर के आप स्थापना करते हैं, ब्रह्मा मुखों से हमें ब्राह्मण बनाते हैं। तो यह वाला जो होगा, तो ये ब्राह्मण कुल के जो होगा, तो वो और कोई सत्संगों में जाकर फंसेंगे नहीं। कितना सुंदर बात बाबा समझाते हैं। यह मुख्य बात है पवित्रता की। इस पर ही बाप बच्चों को स्त्री पुरुष के, तो बाप बच्चों के स्त्री पुरुष के पुरुष स्त्री के दुश्मन बन जाती हैं, पवित्र नहीं बन पाते हैं। तो क्या क्या घटना घट जाती है। गवर्नमेंट भी कहती है यो क्या करते हैं, तो यो क्यों होती है, तो फिर परंतु धर्म में इंटरफेयर तो नहीं कर सकती है। ये भारत तो सेकुलरिज्म है, इसीलिए गवर्नमेंट भी ज़्यादा कुछ कर नहीं पाते हैं। स्वराज्य तो स्थापन कर ही लेंगे, बाबा कहते हैं। तो ये एक तरफ चलता है विनाश का कार्य और एक तरफ चलता है भगवान का कार्य। ये पुरानी दुनिया आप कोई काम का नहीं रही है, फिर नई दुनिया चाहिए। दिल्ली में कितनी बार नए महल बने बने होंगे, जो आते हैं वो तोड़ फोड़ करके फिर अपना नया बनाते हैं, तो यादगार के लिए। तो जब बड़ी लड़ाई लगेगी तो ये सब टूट फूट जाएगा। जो बाबा हमें इशारा देते हैं, देखो बच्चे आगे चल करके तुम्हें ये विनाश को प्राप्त करना है, महाभारत युद्ध होना है, ये एटॉमिक वार होना है, फिर नई दुनिया में नए महल बनाएंगे, फिर जितना जो पड़ेगा उतना ओझ पद पाएंगे। कोई अच्छे पढ़ते हैं, कोई कम पढ़ते हैं, ये तो चलता ही रहता है। बाबा इतना कुछ कहने का बाद भी हम समझ नहीं पाते हैं। तुम बच्चे ये पक्का याद रखो कि हमने जब चौरासी जन्म पूरे किए हैं, अब पूरे किए कंप्लीट, हमें घर जाना है, तो यह पुराना शरीर छोड़ हम नए घर जाए, ऐसी पक्की अवस्था हो जाए, फिर और क्या चाहिए। पाना था सो पा लिया, तो और क्या चाहिए। ऐसी अवस्था में कोई शरीर भी छोड़े तो बहुत ऊंच कुल में जाकर के जन्म लेंगे। बाबा ने गारंटी दे दिया। तो ये सुकून, ये खुशी हमको सदैव रहना चाहिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकिला बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, अपनी कमाई जमा करने के लिए बाप और चक्रों को याद करते रहना है। कमाई जमा करे, पारलौकिक कमाई माया की चक्री में कभी नहीं आना है। टू मच आशाएं नहीं रखनी है, हमें बर्बाद करा देंगे।
नंबर दो, मनुष्य को देवता बनाने के लिए अपने ब्राह्मण धर्म को बढ़ाना है। बाबा ने ये हमें बहुत इंस्पिरेशन देते हैं, गांव-गांव में जाकर के सेवा करनी है। ये तो परमात्मा द्वारा ये हमें फाउंडेशन डाला हुआ है। वरदान, बार बार हार खाने के बजाय बलिहार जाने वाले मास्टर सर्वशक्तिमान विजयी भव। तो इसका अर्थ है स्वयं को सदा विजयी रत्न समझकर हर संकल्प और कर्म करो तो कभी भी हार हो नहीं सकती। मास्टर सर्वशक्तिमान कभी हार नहीं खा सकते। यदि बार बार हार होती है तो धर्मराज की मार खानी पड़ेगी और हार खाने वालों को भविष्य में हार बनाने पड़ेंगे पड़ेंगे। द्वापर से अनेक मूर्तियों को हार पहनाने पड़ेंगे, इसीलिए हार खाने के बजाय बलिहार हो जाओ। इस समय परमात्मा आए हैं तो हमें अभी अपने साथ ले जाने के लिए तो अपने संपूर्ण स्वरूप को धारण करने की प्रतिज्ञा करो तो विजयी बन जाएंगे। तो ये वरदान हमें लेना है। तो सर्वशक्तिमान विजयी भव का वरदान बाबा हमें देते हैं, जो इसका कंडीशन वो हमें पूरा करना है। स्लोगन, कब शब्द कमजोर सिद्ध करता है, इसलिए कब करेंगे नहीं, अब करना है। इसीलिए बाबा कहते हैं तो कब नहीं अब करो, अब नहीं अभी करो। तो ये बार बार बाबा हमें ये हाईएस्ट शक्तिशाली बनाने के लिए बाबा हमें ये पाठ पढ़ाते हैं। आज का समान है, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान आत्मा हूँ। अच्छा, om shanti.